हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है Knowledge All About के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कि अप्रेंटिसशिप का जो न्यू पोर्टल है उसमें बहुत कैंडिडेट को Invalid Email Id का समस्या आ रहा है। जो लोग पुराने पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराए थे उन सभी को न्यू पोर्टल पर लॉगिन करके अपना प्रोफाइल 100% कंप्लीट करना है। न्यू पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने और आपके प्रोफाइल को 100% कैसे पूरा करना है, आधार वेरिफिकेशन से लेकर बैंक डिटेल्स कैसे फिल करना है और अप्रेंटिस के लिए कैसे अप्लाई करना है, यह सब वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप वहां से देखकर आप अपने प्रोफाइल को 100% कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो में मैं new ITI apprenticeship portal पर login ID and password, invalid email ID, reset forget password, इन सभी समस्याओं का किस तरह समाधान करना है यह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का यह वीडियो ओपन करते हैं। आपको मोबाइल और कंप्यूटर में इंस्टॉलेड ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल के सर्च बॉक्स में आपको अप्रेंटिस टाइप करना है। अप्रेंटिस टाइप करने के बाद आपको ऊपर में दिखाई देगा कि apprenticeship India dot O R G, apprenticeship India dot O R G home apprentice training portal, इस पर आपको क्लिक करना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नेशनल अप्रेंटिसशिप पोर्टल स्कीम का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, जिसमें आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है, जिसमें आपको लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें आपको रीसेट पासवर्ड और फॉरगेट पासवर्ड इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। जिन जिन्हें अपना पासवर्ड याद हो वे यहाँ पे enter email ID small letter में अपना ईमेल आईडी डालकर और अपना पासवर्ड डालकर चेक बॉक्स को एक्टिव करके लॉगिन करके अपना प्रोफाइल को एक्सेस कर सकते हैं। जो लोग अपना पासवर्ड भूल चुके हैं उन्हें मैं किस तरह फॉरगेट करना है यह मैं बताने वाला हूँ। इसमें मैं रीसेट पासवर्ड पे क्लिक कर रहा हूँ। रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फॉरगेट पासवर्ड का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, जिसमें आपको enter registered email ID, apprentice registration के समय आपने जो ईमेल आईडी दिए थे उस ईमेल आईडी को यहाँ पे स्मॉल छोटे लेटर में टाइप करना है। बहुत से लोग यहाँ पे अपने ईमेल आईडी को कैपिटल लेटर में टाइप कर देते हैं, जिसके कारण उन्हें Invalid Email Id का समस्या आता है। तो मैं आपको यहाँ पे टाइप करके दिखा दे रहा हूँ।
यह देखिए, मैंने जानबूझकर अपने ईमेल आईडी का पहला लेटर कैपिटल रखा है ताकि आपको दिखा दें कि किस प्रकार का समस्या आता है। सेंड पासवर्ड रीसेट लिंक पर क्लिक करते हैं। ये देखिए यहाँ पे प्लीज़ एंटर वैलिड ईमेल लिखा आ रहा है। इसी को यदि हम छोटे लेटर में कर देते हैं, ये देखिए छोटा लेटर में हो गया। सेंड पासवर्ड लिंक पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार देखिए सक्सेस हो गया। Password reset mail has been sent to your email ID. इस पर आपको क्लिक करना है और आप जो ईमेल आईडी यहाँ रजिस्ट्रेशन के समय इस्तेमाल किए हैं उसको आप अपने मोबाइल में यहाँ पीसी पे लॉगिन कर लीजिए ताकि आपके पास जो मेल आएगा वो तुरंत आप उसको देख सकते हैं। आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे अप्रेंटिस इंडिया की तरफ से चेंज पासवर्ड चेंज पासवर्ड के नाम से एक मेल गया होगा, जिसमें आपको मेल को जब ओपन करेंगे तो आपको यहाँ रीसेट पासवर्ड और नीचे एक लिंक दिया होगा। या तो आप रीसेट पासवर्ड से भी चेंज कर सकते हैं या फिर नीचे जो लिंक दिया है उस पर भी आप क्लिक करके कर सकते हैं। तो मैं आपको लिंक के माध्यम से बता रहा हूँ, आप रीसेट पासवर्ड से भी कर सकते हैं। लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप फिर से जो apprenticeship India dot O R G का साइट है उसके होम पेज पे आप चले जाएंगे, जहां पे आपको सेट पासवर्ड का इंटरफेस दिखाई देगा। यहां एंटर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, जो आप पहले छोटे लेटर में स्मॉल लेटर में जो ईमेल आईडी टाइप करते हैं फिर से आपको टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बनाने के लिए मान लीजिए आपका नाम मनोज है तो मनोज एम को कैपिटल रख सकते हैं और बाद बाकी को स्मॉल रख के और कोई अंक डाल दीजिए दो चार ठो, उसके बाद एट the rate कर दीजिए। इस प्रकार आप पासवर्ड बना सकते हैं। तो मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही आप यहाँ पे जो आइकन बना हुआ है आई का, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना पासवर्ड को देख सकते हैं कि मैं क्या पासवर्ड डाल रहा हूँ। कभी-कभी बाय मिस्टेक होता है कि हम क्या डाल देते हैं और नहीं देखते हैं तो फिर बाद में परेशान होना पड़ता है। तो यहाँ पे आप एक बार क्लिक करके देख लीजिए। मैं यहाँ ईमेल आईडी और अपना पासवर्ड बना लिया हूँ। उसके बाद सेट न्यू पासवर्ड पे क्लिक करना है। सेट न्यू पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो देखिए सक्सेस का एक message, password updated successfully, okay button पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे ईमेल जो जो आपका ईमेल आईडी है और एंटर पासवर्ड जो नया पासवर्ड बनाया है उस पर आप डाल करके यहाँ चेक बॉक्स को एक्टिव कीजिए और फिर लॉगिन बटन पे क्लिक करके आप लॉगिन हो जाइएगा। और एक बात ध्यान दीजिए, कहीं भी अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कीजिएगा तो आप अपना प्रोफाइल को हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करके ही कीजिएगा, नहीं तो बाद में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसका एक विशेष तौर पे ध्यान दीजिएगा।
जो लोग मोबाइल के माध्यम से अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं वो अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के टॉप में तीन जो डॉट डॉट बटन दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का दिखाई पड़ेगा, जिसमें से आपको डेस्कटॉप साइड पे जाकर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ये एक्टिव हो जाएगा। एक्टिव होने के बाद जो है आप जो भी ब्राउज़र में सर्च करेंगे वो पेज स्पष्ट दिखाई देगा, उसको आप जूम करके अच्छे से देख सकते हैं। और किसी भी प्रकार का फॉर्म भरने के लिए आप हर समय डेस्कटॉप साइट को इनेबल करके ही भरिए, ताकि किसी भी प्रकार का समस्या आपको ना दिखाई दे। आप जूम कर करके हर पेज को अच्छे से देख सकते हैं। और इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वे लोग हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार के तरह-तरह के नोटिफिकेशन आपको हम जानकारी देते रहेंगे और जिसका नोटिफिकेशन आप यदि बेल आइकन पर क्लिक किए रहेंगे तो जल्दी आपको मिल जाएगा। तो बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thanks for watching. धन्यवाद।